हे एवरीवन, आज इस वीडियो में मैं अपनी बाइक के साथ अपना एक साल का एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूं और कल ही मैंने इसकी सेकंड सर्विस कराई है, उसके बारे में भी हम इस वीडियो में आज बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसकी की दिखा देता हूँ। तो जो बाइक की की है वो एकदम सिंपल इस तरह से आती है। ये की चेन आपको ऑनलाइन मिल जाते हैं काफ़ी सारे। वैसे मैंने जब इसके पिक्चर्स देखे थे ख़रीदने से पहले तो मुझे लगता था ये काफ़ी छोटी फील होगी, लेकिन आप इन पर्सन देखेंगे तो काफ़ी मस्कुलर फील होती है और काफ़ी बढ़िया लगती है। आपको कोई छोटी बाइक फील नहीं होती है, एक बिग बाइक का फील देती है। इस बाइक को यूज़ करते हुए मुझे एक साल से ज़्यादा हो गया है और कोई भी बाइक हो, कोई भी कार हो, एक साल में आपको लगभग सारी प्रॉब्लम्स का आइडिया लग चुका होता है कि बाइक में क्या क्या चीज़ें अच्छी हैं और क्या चीज़ें हमें बेकार फील हुई हैं। सबसे पहले सर्विस एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं। फर्स्ट सर्विस है वो भी मैंने कोटा राजस्थान में ही करवाई थी और जो इसकी सेकंड सर्विस है वो भी मैंने कल कोटा में ही करवाई है। जहाँ मैं जॉब करता हूँ वहीं पर मैंने इसकी सर्विस करवाई थी और पिछली बार मुझे वहाँ से आने के लिए उन्होंने 3000 रुपये चार्ज किए थे, लेकिन मुझे उस सर्विस में कुछ प्रॉब्लम्स रही थी तो मैंने कंप्लेंट किया था। उस कंप्लेंट की वजह से मुझे सेकंड सर्विस में उन्होंने आउटस्टेशन चार्जेस जो हैं वो फ्री कर दिए थे। तो इस बार मेरे सिर्फ सर्विस कॉस्ट के पैसे उन्होंने लिए हैं जो हैं 6450। सेकंड सर्विस में सर्विस कॉस्ट और ज़्यादा हो सकता था, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो मेरी इस सर्विस में चार्जेस मैंने बचा लिए। एक ये मान लीजिए आप, वॉशिंग के चार्जेस हैं वो अराउंड 650 रुपये वो ऐड करते हैं। इसके अलावा चेन टाइट करने के 500 रुपये हैं, चेन लुब्रिकेशन के 500 रुपये हैं। ये चीज़ें मेरी बच गई हैं। तो 6450 रुपये में उन्होंने सर्विस की है। उस सर्विस में ऑयल चेंज हुआ है, ऑयल फ़िल्टर चेंज हुआ है, एयर फ़िल्टर चेंज हुआ है एंड बाकी पूरी जो बाइक है उसमें जहाँ भी बोल्ट्स हैं, नट बोल्ट्स हैं, वो सब कुछ टाइटन अप हुए हैं। एंड उसके बाद उनका जो सिस्टम है उसे कनेक्ट करके वो इसके इलेक्ट्रॉनिक्स चेक करते हैं। सो नॉर्मली सर्विस में ये चीज़ें होती हैं और अराउंड 1.5 से 2 घंटे का टाइम लगता है। एंड जो कॉस्ट है वो मैंने आपको बता ही दिया है। एक बार 10,000 किलोमीटर पे आपको एक बार पे करना है, जो मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा नहीं है। एक साल में एक बार आपको पे करना है 10,000 किलोमीटर। सर्विस इंटरवल बहुत अच्छा है, तो उसके हिसाब से अगर देखें तो 6-7-8 हज़ार रुपये अगर सर्विस कॉस्ट है तो वो BMW की बाइक के लिए ठीक है। ये चीज़ें हम पहले से माइंड में रखते हैं ख़रीदते टाइम कि इतना कॉस्ट हमें बियर करना पड़ेगा। सो ये हो गई सर्विस की बात। अभी मैं इसके पहले कुछ कॉन्स बता देता हूँ जो प्रॉब्लम्स मुझे एक साल में फ़ील हुए।
सबसे मेजर जो प्रॉब्लम की मैं बात करूँ वो मुझे इसके गियर शिफ्ट हार्ड लगते हैं। अब ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, मैं यूज टू हो गया हूँ, मुझे नहीं लगते हैं, बट मेरे फ्रेंड्स, मेरे कलीग्स कोई भी जब इसे राइड करते हैं तो उन्हें वो ईजीली फील होता है कि ये गियर्स थोड़े से हार्ड है। फिर मैंने सर्विस पर्सन से भी पूछा तो उन्होंने कहा जनरली इतने ही होते हैं, चाहे आप 310R ले लीजिए या फिर 310 GS देख लीजिए, दोनों में गियर शिफ्टिंग जो है वो थोड़ी सी हार्श फील होगी। क्लच को एडजस्ट करके उसे स्मूथ किया जा सकता है, तो क्लच को बार बार एडजस्ट करना पड़ता है टाइमली, 1 महीने 2 महीने में। अब वो बहुत ईजी सा प्रोसेस है, वो मैं आपको दिखा भी देता हूँ वो किस तरह से करना है।
सो क्लच की सेटिंग से पहले मैं आपको एक बार लीवर्स दिखा देता हूँ। ये लीवर्स मैंने आफ्टर मार्केट परचेज़ किए थे एंड एक रीसेंट वीडियो में मैंने इनके बारे में बताया भी था। सो जो गियर्स हैं वो जैसे ही मुझे हार्ड लगने लगते हैं तो इसे मैं यहाँ से एडजस्ट कर लेता हूँ। यहाँ से आप इसे थोड़ा सा घुमा के टाइट कर सकते हैं, तो उससे ये जो प्ले है ये प्ले कम हो जाता है। ये प्ले जितना कम रहेगा उतना ही गियर स्मूथ आते हैं। तो ये छोटा सा प्रॉब्लम है, उसका सोल्यूशन भी मुझे पता है, लेकिन ये और बाइक्स में मुझे कभी फील नहीं हुआ था, लेकिन इसके साथ ये टाइमली बार बार मुझे एडजस्ट करना पड़ता है।
सो पहला प्रॉब्लम मैंने आपको बताया क्लच एंड गियर हार्ड के बारे में, और सेकंड प्रॉब्लम की बात करें तो वो है बैटरी। काफ़ी सारे वीडियोस में, काफ़ी सारी जगह रिव्यूज़ में आपको बैटरी का इशू मिल जाएगा जो 310R and GS के साथ होता है। अब वो मेरे साथ पूरे 1 साल तक नहीं था। जैसे ही बाइक को 1 साल हुआ तो BMW से कॉल आया कि बैटरी रिप्लेसमेंट के लिए आपकी बाइक का भी नेम है उसमें, आपकी बाइक का भी नंबर है, सो बैटरी फ्री रिप्लेस होगी। तो मुझे लगा ठीक है, नई बैटरी आ जाएगी, 1 साल हो ही गया है। तो जब से उन्होंने नई बैटरी डाली है तब से मेरी बाइक में बैटरी का इशू फील होने लगा है। अभी उसको स्टार्ट करता हूँ मैं, सुबह सेल्फ मारता हूँ तो पहले सेल्फ में हमेशा ये स्टार्ट नहीं होती है जनरली, सेकंड सेल्फ में स्टार्ट होती है, कभी कभी तब भी नहीं होती है, वरना मुझे पहले पूरे 1 साल तक कोई भी इशू नहीं आ रहा था। अभी सर्विस जस्ट हुई है और सर्विस के बाद ये इशू और थोड़ा ज़्यादा आने लग गया। फिर मैंने कंप्लेंट की है तो उन्होंने मुझे बोला है वो बैटरी रिप्लेस कर देंगे, अदरवाइज़ पहले मुझे ये इशू था ही नहीं। सो पूरे 1 साल में ये 2 ही मेजर इश्यूज़ हैं जो मैं आपको बताऊंगा जो मुझे फील हुए हैं। एक वो है गियर हार्ड का और एक है बैटरी का। और छोटी मोटी चीज़ों में अगर आप बात करें तो उसमें जो चेन है वो थोड़ी सी आवाज़ करती है, जैसे ही थोड़ी सी लूज़ होगी वैसे ही वो थोड़ी आवाज़ करने लगती है, ज़्यादा टाइट नहीं करवा सकते तो भी प्रॉब्लम है। सो वो कड़कड़ कड़कड़ आवाज़ हर जगह थोड़े ख़राब रास्तों में फील होती है और टाइट करते ही वो बंद हो जाती है। ये छोटे मोटे इश्यूज़ हैं। बाकी मेंटेनेंस में देखें, ईयरली मेंटेनेंस में तो ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ता, साल में एक सर्विस करानी है, बीच में चेन ल्यूब करना है, बस इतना सा है। इसके अलावा और कोई बाइक से रिलेटेड इश्यूज़ नहीं है। बाकी सारी चीज़ें बेटर ही फील होंगी आपको। अभी मैं इसके प्रोज़ के बारे में बता देता हूँ जो चीज़ें मुझे बहुत बढ़िया लगती हैं बाइक में। तो प्रोज़ में सबसे पहली चीज़ है इसके लुक्स। ये काफ़ी आई कैची है। ये इसका स्पोर्ट वेरिएंट है, सो कलर कॉम्बिनेशंस बहुत अच्छे हैं, रेड अलॉयज़ हैं, रेड स्टिकर्स हैं। सो हर कोई इसको नोटिस करता है और बहुत बार लोग आपके पास आके इसके बारे में पूछते भी हैं। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ हो जाती है एक बाइकर के लिए कि कोई भी आके उससे पूछता है कि बाइक कहाँ से ली है, कितने की है और बहुत बढ़िया लग रही है। तो आप अगर अटेंशन मिलती है किसी भी बाइकर को तो वो बेकार नहीं लगता। कहीं भी आप जाके रुकेंगे, इवन पेट्रोल पंप्स पे नॉर्मल कई बार राइड करते टाइम आपके पास आके कोई पूछता है।
तो ये काफ़ी आई कैची है और BMW brand है, सो हर कोई नोटिस करता है। तो बेनिफिट में पहला बेनिफिट आपको ये लुक्स मिल जाते हैं इसके। सेकंड इसमें बात करेंगे तो इसका सस्पेंशन, जो इसके सस्पेंशन है वो बहुत स्मूथ है। इसको वैसे भी सिटी राइड्स के सेंट्रिक बनाया गया है, तो सिटी में आपको नॉर्मल पॉट होल्स पे, ब्रेकर्स पे बहुत स्मूथ फील होती है। वहीं मेरा एक फ्रेंड है, उसके पास ड्यूक 390 है, जिनके साथ मैं राइड पे जाता हूँ। जब मैंने उसे राइड किया तो वो काफ़ी स्टिफ फील होती है। कॉर्नरिंग में या और जगह कुछ चीज़ों में अच्छी हो सकती है, बट कंफर्ट के मामले में ये इससे बहुत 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 बेटर है। एंड एक और चीज़ कंफर्ट में देखें तो इसकी सीट, इसकी कुशनिंग बहुत ही अच्छी है। पहले मुझे ये ओके लगती थी, लेकिन जब मैंने ड्यूक 390 की सिटिंग को देखा, एकदम पत्थर पे बैठने जैसा हो जाता है। तो ये बहुत सॉफ्ट है, बहुत अच्छी कुशनिंग की वजह से काफ़ी लंबे राइड्स पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। मैं इस बाइक से एक दिन में 500 किलोमीटर भी राइड कर चुका हूँ और सीट की वजह से, सस्पेंशन की वजह से वो राइड बहुत ही बढ़िया थी। अदरवाइज़ मैंने सोचा था कि लोग कैसे इतना लंबा राइड कर लेते हैं बाइक्स पे। तो ये 300 सीसी की बाइक के अकॉर्डिंग वो राइड बहुत कंफर्टेबल थी। फिर बात करते हैं पावर की, तो इसमें इनफ ग्रंट मिल जाता है, कहीं भी वो पावर की कमी फील नहीं होने वाली है। और इनफ पावर के साथ माइलेज भी बहुत अच्छा है। जो बाइक है वो आपको ईजीली 25 to 30 kilometre पर लीटर के बीच का माइलेज आपको दे देती है।
जब अभी गर्मियाँ आने वाली हैं, जब बहुत ज़्यादा गर्मियाँ थी तब भी मैंने इसे राइड किया था। जहाँ मैं कहीं सिग्नल पे रुकता था तो बहुत ही माइनर हीटिंग मुझे अपने पैरों पे फील होती थी, बट वो नेग्लिजिबल है, वो इतनी हीटिंग नहीं है कि आपको इशू फील हो। सो हीटिंग का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सो ओवरऑल इसकी बेटर चीज़ों के बारे में मैंने बताया, वो है suspension, looks, comfort, power enough है, माइलेज अच्छा है एंड मेंटेनेंस भी ईयरली है और वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं है मेरे अकॉर्डिंग। अगर आप एक साल में 7-8 हज़ार रुपये खर्च करेंगे तो कोई वो बड़ा इशू आपके लिए नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से। सो फाइनली बात करते हैं ये बाइक लेनी चाहिए या नहीं। डेफिनेटली आप इसे कंसीडर कर सकते हैं। 300 सीसी सेगमेंट में आपको एक premium looking and premium feeling के साथ बाइक चाहिए तो वो BMW 310R आपको दे सकती है। अब इसके ऊपर GS भी खरीदी जा सकती है, बट उस टाइम मेरा बजट ऑलरेडी कम था, मैंने उस बजट को एक्सटेंड करके, स्ट्रेच करके मैंने 310R लिया था। और GS बहुत ज़्यादा सेल होती है एंड बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी है, बट पर्सनली मुझे इसके लुक्स ज़्यादा बेटर लगते हैं। मुझे ये रोडस्टर स्टाइल ज़्यादा पसंद है एडवेंचर टूरर के कंपैरिजन में, तो इसीलिए मैंने इसे चूज़ किया था। सो अपनी अपनी चॉइस है और 310R जो है वो आपको सिटी राइड्स पे एंड लॉन्ग राइड्स पे, हाईवेज पे बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस देने वाली है। Thank you so much for watching this video. आगे भी इस बाइक से रिलेटेड वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहूँगा, तो आप उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.